तो यहां पर क्या है? डेसिमल के बारे में पढ़ रहते हैं. तो यहां पर क्या है? डेसिमल के बारे में पढ़ रहते हैं. तो यहां पर क्या है? डेसिमल के बारे में पढ़ रहते हैं. तो यहां पर क्या है? डेसिमल को कैसे रिपढ़ें करते हैं? फ्रैक्सर में कैसे लिखते इस कड़ी में हमारा नहीं चल दा तो इस कड़ी में क्या है तो इस कड़ी में है मेरा यहां के आता है एस चीज STK Ez क्या आता है कि मेरा मैं हम आधने सबसे जांबया है जात्य। इस चाइट नो दिशलर से जांग और आपको बाता तो FATE सबस्ट का आता है क्शक्वा जैग का मंतल से पाढ़ के पादा होता है वन् से थह होता है त्रीक है यहां के अगा घैसमल हो आप डैसमल के राइट साउय्ट में पढ़ते हैं वहां कि अगैं करें होता है डूसरा हे गैशना ज त्सरा हें लेगा खायद ते से ताउयट च dealers होता है 1 by 100 cm, 1 by 1000 mm होता है और इसके less type जाते है, 10s , per 100, अगर 1,000 kg होता है इसी कड़ी में आपका इसी चेम में हमने लेंदस के बाड़े में पाढ़ना है लेंदस के बाड़े में क्या पाढ़ा है, कि 1 km जिसको हम ठील, में गेंग बोलता है, 1000 meter होता है इसको हम गोलते हैं 100 मिटर होता है और एक डेका मिटर जिसको हम गोलते है तेन मिटर होता है एक डेका मिटर जो होता है तेन मिटर होता है इसी चीज़कों को हम यहां पर लिखे हैं एक डेसी मिटर दी एम एक डेसी मिटर वन पाइ तेन मिटर यानि की 0.1 मिटर होता है एक 60-meter होता है, 1 by 100-meter, यानि कि 0.01-meter होता है, और 1 mm, यानि कि 1 by 1000-meter, एक 0.001, ये क्या होता है, आपका length होता है, तो हमने आपको length में बताया, अब इसी चीज़ को हम लोग आपको इकबर weight में बता जिते हैं, इन चीजों को आप ध्यान से, आप आपने किया कि ये note-book पे note कर लेजिए, हिक लेजिए और याद कर देजिए, ये आपके लिए बहुत ही क्या है, important chapter है, यहां, तो देर हमने length के बारे में बता था, length के बारे में बताया, कि क्या हमनी चीज़ है, 1 kg, जिसको kg बोलता है, क्या होता है, 1 kg कितना होता है, 1000 g होता है, 1 kg, 1000 g होता है, 1 hecto-gram, 1 hecto-gram, 1 hecto-gram बोलता है, 100 g होता है, 100 g होता है, 1 dh-gram, 1 dh-gram आपके कितना होता है, जिसको dh-g लिखते हैं, उसको ये क्या होता है, 3 g होता है, एक फिक्सल देख़ेगा, 1 kg, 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 100 g होता है, और 1 kg, DG, equal to 황फा है, 3 g. अब इहीं पर देखेगा, क्या देखेगा, 1 kg, 1 kg, इसको DG बोलते है, 1 by 10 g, 0.1 g. याद रख्येगा 1 dC gram येनिकी DG equal to 1 by 10 gram equal to 0.1 1 centigram 1 centigram CG equal to 1 by 100 gram equal to 0.01 gram 1 centigram equal to CD equal to 1 by 100 gram equal to 0.01 gram 1 milligram 1 milligram mg equal to 1 by 1000 gram 0.01 gram हो गया तो इन चीज़ों को आप अच्छे से मुट कर लिजेए गा जार कर ले जेगा और क्या होगा हम जब भी इसके बारे में हम बताएं कि कर्वर्सेशन कैसा होता है यह सब कैसे हैं मिली को सलbon करते हैं भाट कि भूट क बता हैं तब तक के लिए आप लेंथ और बेंग इस दूनों को का जो यह तरीका है इसको आप याद करेंगे अपने दिमाग में रख लीजेगा ठीक है क्योंकि आने वाले समय में इस चीज को बनाने में क्या होगी सवहोड़ियत होगी एक छोटा सा टॉपिक है इसमें कनवर्सेशन विक्विं यूइशत फ्रॉप्रमूला होता है इसको और ये तो प्रफिश च्राइव होतह है इस्से क्या करता है इसको हम समझाते हैं और एक चोटा सा वन्म उसको इतने चाहले से याद कर लेंगे लाउन नहीं होगी यह जो सिनारियों है यह आपको बताया गया है इसको आप अच्छे से नोड कीज़ेगा और नोड करके लिख के याद कर लीज़ेगा है मैं आइसने थाइके होगी